Hello and welcome. Inequality तो वैसे हमने पढ़ लिया, लेकिन बच्चों ने बताया सर ये जो क्वेश्चंस आपने दिए थोड़ा सा ये समझाइए, और जो लास्ट में आपने कोडेड INEQUALITY के बारे में सिर्फ ट्रिक दिखाई, समझाई नहीं, उसको भी आप हमें समझाइए, क्योंकि कोडेड INEQUALITY से सवाल आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं सर, और एग्जाम में कोडेड INEQUALITY आता है। वैसे कोडेड INEQUALITY आप वैसे भी कर सकते हो, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इस ट्रिक की वजह से आप 5 मार्क्स कोडेड INEQUALITY वाले, जिसमें बहुत टाइम लगता है, वो आप सिर्फ 2 मिनट में ले सकते हो। 5 मार्क्स आप सिर्फ 2 मिनट से ले सकते हो। मैं खुद जब ट्राई जब मैंने की कि मैं कितना टाइम दे सकता हूं, मैं आपको बताऊं इन कोडेड INEQUALITY केस कैसा भी सवाल हो, मैं 2 मिनट से कम कम ही टाइम देता हूं। ये प्रैक्टिस होती है। कभी तो मैं 1 मिनट में भी 5 मार्क्स करता हूं, ये प्रैक्टिस होती है। आपको शायद पहले 5 मा-, मिनट लगेंगे 5 मार्क्स के लिए, 4 लगेंगे, 3 लगेंगे, लेकिन 2 तक आप पहुंचोगे ही पहुंचोगे थोड़ी सी प्रैक्टिस करके। देखो मेरे दोस्तों, <clears throat> कोडेड INEQUALITY जो है इसकी ट्रिक मैं आपको समझाऊंगा, और भी कुछ बात, बातें बच्चों ने बता दी है, उनका भी जवाब मैं दे दूंगा। ये सवाल में आ-, ये सवाल आते हैं और ये आपके सामने IBPS PO 2016 का सवाल है और अच्छा सवाल है, अच्छी लेवल है। इसी सवाल को देख के ही मैं आपको ट्रिक समझाऊंगा। देखिए ट्रिक क्या है, डब्बा बनाना है जब भी कोडेड INEQUALITY आए, ग्रेटर देन, ग्रेटर और इक्वल टू, लेस देन, लेस और इक्वल टू, बीच में इक्वल टू लिखा ना, आपका 50% काम हो गया। ट्रिक समझी ना, 50% हो गई आपकी ट्रिक। देखा कितनी आसान है। इतना तो सर हर एक बच्चे को पता होगा, डब्बा बनाना है, ग्रेटर देन, ग्रेटर और इक्वल टू लिखना है, लेस देन, लेस और इक्वल टू लिखना है, बीच में इक्वल टू लिखना है। सर बच्चे बच्चे को इतना पता है। 50% कैसे हो गए? हो गए मेरे दोस्तों, समझाऊंगा आगे। अब ये तो ठीक है, अब याद रखना आप, ये जो है ना, ये ग्रेटर देन, इसका अपोजिट ये है और इसका अपोजिट ये है और इसका अपोजिट ये खुद है। ये मैंने क्या बताया, ये आगे आपको पता चलेगा। अभी करना क्या है, जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा और इसी क्वेश्चन के बेसिस पे ये आपको बॉक्स बनाना है और आपके इसी बॉक्स पे, इसी क्वेश्चन के बेसिस के पे, के ऊपर जो बॉक्स बनाया, 5 क्वेश्चन आप कर सकते हो, वो भी 2 मिनट से कम कम के टाइम में। देख लीजिए सर ट्रिक क्या है। आपको इस बॉक्स में तो बता दिया मैंने, ग्रेटर और ग्रेटर और इक्वल टू, लेस देन, लेस और इक्वल टू, इतना तो बताया। इतना भी आप याद रखो, इसका वैल्यू है 1, इसका है 2, इसका है 3, इसका है फिर से 1, 4 नहीं, इसका है 2। ओके, याद रखा कि नहीं? फिर से बोलूं, 1 2 3 1 2 और ये 3 फिर से है, 3 है, है ना।
अब जब भी आप दो कंक्लूजन्स को कंपेयर करोगे, इसको और इसको, आप छोटा वैल्यू लोगे। छोटा वैल्यू मतलब वन। जब भी आप इसको और इसको कंपेयर करोगे, आप छोटा वैल्यू लोगे, छोटा वैल्यू मतलब दो वाला। इसको और इसको कंपेयर करोगे, आप वन लोगे, छोटा वाला। ठीक है, ये भी याद रखा ना। अभी आपकी सेवेंटी परसेंट ट्रिक हो गई, मतलब कि बहुत आसान है, बहुत आसान है। देखो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इस डब्बा जब आप बनाओगे बॉक्स, आप इस बॉक्स का असाइन करो ये सिंबल्स, कहां कहां सिंबल क्या क्या लगेगा, देखते हैं कैसे। देखो डॉलर है ये, एट the rate है ये, हैश है ये, एंड है ये, स्टार है ये, ये कहां पे आएंगे इस बॉक्स में, ये आपको असाइन कराना है, लिखना है। लिखते हैं सर, लिखते हैं, लिखते हैं। डॉलर का मतलब है ए डॉलर बी, मतलब डॉलर का मतलब है A is not smaller than B, A छोटा नहीं है बी से, फिर क्या होगा ए, फिर या तो बड़ा होगा ये बराबर होगा, है ना। तीन ही साइंस है मेरे दोस्तों, less than, greater than, equal to, यही तीन तो है। A is not smaller than B, dollar का मतलब ये ए छोटा नहीं है, फिर क्या होगा, फिर बड़ा होगा या इक्वल टू होगा। डॉलर वहां पे दे दो, बड़ा और इक्वल टू यहां है तो डॉलर यहां पे रख लिया, रख लिया ना डॉलर, बात खत्म। समझ नहीं आया ना, अच्छी बात है, समझ आना भी नहीं चाहिए एक, एक लाइन में, दूसरे में समझ आएगा, तीसरे में समझ आएगा, अभी पिक्चर बाकी है, आगे देख लो। एट the rate का मतलब क्या, कहां पे लिखोगे at the rate, means at the rate का मतलब क्या, A is neither smaller than nor equal to B, ना ही ए छोटा है ना ही ए इक्वल टू है, फिर ए क्या होगा, बचा क्या, ए फिर बड़ा होगा। कहां पे है बड़ा, कहां पे है बड़ा, ये तो ये जो एट the rate है इसका सिंबल आप यहां पे दोगे जहां पे ये बड़ा है, ग्रेटर देन। नहीं आया समझ, नहीं आया समझ। अभी आपने डॉलर का साइन तो दे दिया, अभी आपने एट the rate की पोजीशन तो दे दी। अभी तीसरे पे देखते हैं हैश। हैश क्या है, हैश है neither A is neither greater than nor equal to B, ना ही ग्रेटर है ना ही इक्वल है। फिर हैश क्या होगा, स्मॉलर होगा, जहां पे स्मॉलर होगा वहीं पे हैश लगा लो, हैश यहां पे लगा लिया। समझ आ रहा है ना, थोड़ा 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 ही आना चाहिए। एंड, एंड का मतलब क्या, A is neither greater than nor smaller than. And का मतलब ना ही ए ग्रेटर है ना ही ए छोटा है, ना ही ए बड़ा है ना ही ए छोटा है, फिर क्या होगा ए, ए फिर बराबर होगा, जहां पे बराबर है वहां पे एंड they दो, इक्वल टू यहां पे है ना तो यहां पे एंड they दिया। ओके, लास्ट में स्टार, स्टार बी का मतलब क्या है? A is not greater than B, A नहीं है बी से बड़ा, फिर क्या होगा? छोटा होगा या बराबर होगा, है ना। कहां है ये सिंबल लेस और इक्वल टू, लेस और इक्वल टू यहां है, तो आप यहां पे स्टार दोगे, ठीक है। इसमें बहुत बार टीचर्स कहीं बोलते हैं, जो ये ट्रिक समझाते हैं कि डायगोनल में जाओ, डायगोनल में जाने की क्या जरूरत है, आप फिर कंसेप्चुअल क्लैरिटी थोड़ी कम हो जाएगी। डायगोनल कुछ भी नहीं है, उससे गलत हो सकता है आपको। बस एक बार इतना तो सिंपल है क्या, अगर ये बड़ा नहीं होगा, अगर बड़ा नहीं होगा तो फिर छोटा या बराबर होगा, अगर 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 ओके सॉरी, अगर बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं फिर बराबर होगा। अच्छा फिर अगर छोटा नहीं है फिर क्या होगा, फिर बड़ा या बराबर होगा। अरे बहुत आसान है, इतना तो समझना पड़ेगा आपको। जिनको ये भी समझ नहीं आया ना नीचे कमेंट करें, मैं नेक्स्ट वीडियो में सवाल समझाऊंगा अगर कुछ ज्यादा कमेंट्स आए। देखिए इतना आपने समझा ना, आपकी ट्रिक का नाइंटी, नाइंटी परसेंट हो गया, अभी दस ही परसेंट बाकी है आपकी ट्रिक। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अभी दस, दस परसेंट है, बहुत सीरियस है, बहुत बहुत जरूरी याद रखना कि जब भी आपके, जब भी आपके इस बॉक्स में अपोजिट सिंबल्स आएंगे, मतलब कि पहली ट्रिक क्या है, अपोजिट सिंबल मतलब कि एक कंक्लूजन का सिंबल यहां से, दूसरा कंक्लूजन का सिंबल यहां से, या इससे या इससे, मतलब अपोजिट, ये दो इसके दो अपोजिट है। जब भी अपोजिट आए तो कंक्लूजन आपका गलत, जो आप कंक्लूजन देख रहे हो। ये मैं समझाऊंगा, ऐसे थोड़ी समझ आएगा, ऐसे तो आपको लगता होगा पता नहीं क्या बोल रहा है सर, ये कुछ नया हमने देख लिया। दूसरा पॉइंट याद रखो, आप जब statement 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 में ऐसे से ऐसे जा रहे हो तो सेम सिंबल्स लेना पड़ेगा, अपोजिट जा रहे हो ऐसे तो अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा। बहुत आसान है। सेम जा रहे हो स्टेटमेंट में तो सेम सिंबल लेना पड़ेगा, अपोजिट जा रहे हो किसी स्टेटमेंट में तो अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा। यहां से सेम जा रहे हो तो सेम लेना पड़ेगा, अपोजिट जा रहे हो तो अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा। और जब आप कंपेयर करोगे लास्ट में तो स्मॉलर वैल्यू लेना पड़ेगा। मैंने जो बोला वन आया थ्री आया, आपको वन लेना पड़ेगा। समझ आ रहा है? टू आया थ्री आया, आपको टू लेना पड़ेगा। टू आया वन आया, आपको वन लेना पड़ेगा। ये टू आया, ये टू आया, ये टू आया, फिर गलत। क्यों? अपोजिट नहीं होना चाहिए, अपोजिट नहीं होना चाहिए। ये वन आया, ये टू आया एक साइड में, तो कंपेयर करके वन लेना पड़ेगा। ये वन, ये टू आया तो कंपेयर करके वन लेना पड़ेगा। अच्छा ये वन आया, ये बीच में आया, ये तो अपोजिट नहीं है, अपोजिट बस ये लाइन और ये लाइन है, ठीक है, आपको छोटा लेना पड़ेगा। अच्छा अगर, अगर सर ये आया, ये आया, ये वन, ये वन कौन लेना पड़ेगा, ये तो अपोजिट आ गया, कंक्लूजन गलत है, चेक करने की कोई जरूरत नहीं। अभी मैं जब आपको समझाऊंगा तो बहुत मजा आने वाला है। इतना समझाना, इतना समझाना भाई, समझाने में टाइम लगता है, वैसे तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। देखो पहले हम ये वाला करेंगे क्योंकि ये वाला थोड़ा सा आसान है, फिर ये करेंगे उससे थोड़ा मुश्किल है, फिर ये करेंगे लास्ट में, ये थोड़ा ज्यादा मुश्किल है। देखो एल से एफ जाना है। अब, अब देखो आपके सामने सवाल आया, आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, सारी चीजें आपने सीखी, दिमाग में है, डब्बा बना लिया, ये आपने भर लिया, अब आपको क्या करना है याद रखो। सवाल आया आपके सामने, देखो क्या करना है। ये वाला सवाल करते हैं पहले, कंक्लूजन में देखो, पहला एल से एफ जाना है, इधर भी ई से ओ जाना है, ए से ओ, लेफ्ट हैंड से राइट हैंड जाना पड़ेगा कंक्लूजन में, एन से ए जाना है, एल से क्यों जाना है, बी से एन जाना है, क्यू से एन जाना है, ये स्टेप भी याद रखना पड़ेगा आपको। सवाल आया, एल से एफ जाना पड़ेगा, एफ से एल कभी नहीं, सिर्फ लेफ्ट से राइट कंक्लूजन में। एल से एफ ढूंढो, एल कहां है स्टेटमेंट में, एल है यहां पे भाई, एस मतलब स्टेटमेंट, सी मतलब कंक्लूजन, ये तो पता है ना, ये तो पहले से पता है, बहुत पहले से आप वीडियो देख रहे हो ना, चार पांच दिनों से। एल से एफ जाना है, एल यहां पे, एफ यहां पे, एल से एफ जाना है मतलब अपोजिट, तो अपोजिट सिंबल ही लेना पड़ेगा। बीच में क्या है, एट the rate और हैश। एट the rate इसका अपोजिट क्या है, ये, मतलब कि जब आप, जब आप एल से एफ देख रहे हो, एल से एफ देख रहे हो, यहां पे एट the rate और हैश है, एट the rate तो लिखना नहीं है, एट the rate नहीं लिखना, एट the rate का अपोजिट, क्योंकि यहां से ऐसे जा रहे हो, हैश लिखना है, ओके। और फिर यहां पे दूसरा सिंबल है, एट the rate तो हो गया, अभी हैश है, हैश नहीं लिखना, हैश का अपोजिट क्या है, इसका अपोजिट तो वापस आ गया, ये एट the rate लिखना है। अब दो सिंबल जब अपोजिट वाले आ गए तो कंक्लूजन गलत है। क्यों? क्योंकि मैंने बोला अपोजिट सिंबल्स रॉन्ग होता है कंक्लूजन। एक ही बार थोड़ी समझ आएगा, आगे चलो मेरे दोस्तों। ई से ओ जाना है कि ओ से ई, ई से ही ओ जाना है। क्यों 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 सर? ई से ओ ही जाना पड़ेगा, क्योंकि, क्योंकि लेफ्ट से राइट, ई से ओ, ई यहां पे, ओ यहां पे। अभी स्ट्रेट है, सेम सिंबल लेना पड़ेगा, अपोजिट लेने की कोई जरूरत नहीं। सी स्ट्रेट ऐसे जा रहा है ना, ऐसे जा रहा है मतलब ऐसे, ओके ऐसे। तो क्या क्या मिला आपको ई से ओ जाते हुए? आपको मिला डॉलर और मिला हैश, है ना। तो हैश अपनी ही जगह लेना है आपको, डॉलर अपनी ही जगह लेना है आपको, अपोजिट नहीं लेना, मतलब, अ, इनका अपोजिट नहीं लेना है। अगर ऐसे जा रहे हैं तो आप अपोजिट लेना। अभी जब आप इनको कंपेयर करोगे, लेकिन ये तो इस लाइन में, ये तो इस लाइन में, मतलब कि कंक्लूजन गलत। अभी फिर से आएगा समझ आपको आगे। ए से ओ ही जाना है, ए यहां है, ओ यहां है, आपको ए से ओ ही जाना है। तो बीच में क्या मिला आपको? स्टार, बीच में आपको मिला star and star, sorry star dollar और हैश मिला है ना। अब स्टार डॉलर हैश में आपको यही स्टार डॉलर हैश ही लेना है, अपोजिट नहीं लेना। क्यों? क्योंकि आप यहां से यहां जा रहे हो, सेम सिंबल्स लेने हैं। स्टार डॉलर हैश लेना है, स्टार यहां पे, ओके, फिर डॉलर यहाँ पे और हैश यहाँ पे। अब जब आपने तीन लिए, ठीक है, आप चार, जितना ज्यादा आपके अंदर आए ना, जितना ज्यादा आएंगे ना उतना आसान बन जाता है। अभी आपने तीन लिए ना, ये ये और ये, मुझे बता अपोजिट में आ गया कुछ? हाँ भाई, एक तो इधर का आ गया, एक तो इधर, चलो ये दो तो ठीक आए थे, लेकिन एक तो ऊपर का आ गया, नी-, एक तो नीचे आ गए, मतलब अपोजिट दो लाइंस में आ गए, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, अपोजिट बिल्कुल नहीं आना चाहिए। कितना आसान है, बहुत आसान है, अभी आगे समझ आने वाला है आपको, जिन लोगों को समझ नहीं आया आगे समझ आ जाएगा। ई से एल जाना है, ई यहां पे, एल यहां पे, ई ही से एल जाना है, मतलब कि इधर से ऐसे आप जा रहे हो, सेम सिंबल्स लेने पड़ेंगे, अपोजिट नहीं। अगर यहां पे डॉलर है तो डॉलर ही लेना है, हैश है तो डॉलर हैश ही लेना है, एट the rate of है तो एट the rate of ही लेना है। क्या क्या था? Hash dollar at the rate of, dollar hash at the rate of. अभी फिर से यार इधर एक आया, इधर एक आया, अपोजिट नहीं आना चाहिए, तो ये भी गलत है। बहुत आसान है, है ना, ये भी गलत है। चलो अब ये कर लेते हैं, ये वाला कर लेते हैं, यही वाला कर लेते हैं, क्योंकि डब्बा आपके सामने है, नजदीक हो जाएगा। क्यू से आर जाना है कि आर से क्यू? सर क्यू से ही आर जाएंगे। ओके, अब यहां से लेफ्ट, इधर से ऐसे जाना है आर की तरफ, मतलब कि ऐसे जाना, ये वाला जो आपने देखा अभी नीचे सिंबल, ठीक है ना, अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा। तो आपको यहां पे स्टार नहीं लेना, स्टार का अपोजिट लेना है, हैश नहीं लेना, हैश का अपोजिट लेना है। ले लो, स्टार का अपोजिट क्या है? स्टार का अपोजिट है ये, हैश का, हैश और स्टार काटो, हैश का अपोजिट क्या है ये, ये दो लेने हैं। अभी ये दो आगे आपके सामने, मतलब कि दो अपोजिट लाइंस में नहीं आए, तो ये आगे देखना पड़ेगा सही है कि नहीं, गलत है। मुझे बताइए इन दोनों में छोटा कौन है, इसमें और इसमें छोटा कौन है? सर इसका वन है, इसका टू है, छोटा तो ये है, एट the rate, छोटा एट the rate है, तो छोटा जब एट the rate है तो ये सही हुआ, क्योंकि इन दोनों के बीच में एट the rate है। फिर से यही समझाऊंगा क्योंकि ये सही आया ना तो आपको समझना पड़ेगा यहां पे कुछ खास। देखो क्यू से आर जाना है, क्यू है यहां पे, आर है यहां पे, ऐसे क्यू से आर जाना है। जब आप अपोजिट आ रहे हो तो अपोजिट सिंबल लेने पड़ेंगे। यहां पे स्टार है, <clears throat> यहां पे हैश है, स्टार नहीं लेना, हैश नहीं लेना, इनका अपोजिट लेना है। स्टार के बदले ये लेना, हैश के बदले ये लेना, आगे अपोजिट। अभी ये, ये हम देख रहे हैं कंक्लूजन सही है कि गलत है। अभी मुझे बताइए इन दोनों को कंपेयर कीजिए, आप वो देखिए स्मॉलर वैल्यू किसको है, इसको वन है और इसको टू है, दोनों में से छोटा कौन है, वन, और वन एट the rate यहां पे सिंबल बीच में आ गया, तो एट the rate conclusion में आया ना, यहां पे एट the rate छोटा वाला एट the rate है, छोटा छोटा वाला एट the rate था, और यहां पे कंक्लूजन में भी एट the rate आप देख रहे हो, तो ये सही हो गया। कुछ और होता यहां पे सिंबल तो गलत होता, एट the rate छोटा, एट the rate यहां तो सही हो गया। देखते हैं दूसरा, एस से ही ओ जाना है, एस ओ, ओके। जितना ज्यादा बीच में आएगा ना उतना ज्यादा मजा आता है, उतना ज्यादा आसान होता है, याद रखना। शायद उतना ज्यादा अपोजिट वैल्यू आते हैं, गलत हो गया कंक्लूजन, याद रखना। Okay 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 okay, S से ओ जाना है, एस से ओ जाना है, ऐसे। तो ये अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा आपको, क्यों? क्योंकि आप वहां से जा रहे हो, आपको हैश नहीं लेना, हैश का अपोजिट लेना है, हैश का अपोजिट एट the rate. आपको एंड नहीं लेना, सॉरी डॉलर नहीं लेना, डॉलर नहीं लेना, डॉलर नहीं लेना, डॉलर का अपोजिट लेना है, आपने ले लिया। आपको एंड नहीं लेना, एंड का अपोजिट लेना है, एंड का अपोजिट तो एंड खुद ही है, मैंने बताया था पहले ही आपको, इसका अपोजिट इसका ही है, एंड ही है बीच में। ओके, अब ये गोल, ये गोल और ये गोल कंपेयर करो और देखो जरा, एक इस लाइन में आता है, एक इस लाइन में आता है, अपोजिट हो गए तो आगे चेक करने की क्या जरूरत, गलत हो गया ये कंक्लूजन, क्योंकि इसमें और इसमें कंपेयर नहीं होता। कंपेयर होगा इन दोनों में और इसमें, कंपेयर होगा इन दोनों में और इसको, ठीक है ना। कंपेयर इन दोनों में हो सकता है, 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 इन तीनों में आपस में हो सकता है, इन तीनों में आपस में हो सकता है। कंपेयर छोटा कौन सा है देखने के लिए, लेकिन अपोजिट जो ही आया इसका और इसका गलत। अब ये देखो, <clears throat> ये देखेंगे हम लास्ट में, क्योंकि इसका इधर और आंसर है, दिखाऊंगा मैं लास्ट में। पहले ये वाला चेक करते हैं, ठीक है, ओके। अब आप जरा जरा आप चेक करो, आप खुद ही चेक करो। एन से ए जाना है, ओके, एन है यहाँ पे, ए है यहाँ पे, ऐसे एन से ए जाना है। अब वापस आ रहे हो तो अपोजिट सिंबल लेना पड़ेगा, स्टार के बदले अपोजिट लेना पड़ेगा, एंड के बदले अपोजिट लेना पड़ेगा। देखो फिर उन दोनों में छोटा कौन है, आ, स्टार के बदले अपोजिट, एंड के बदले अपोजिट, स्टार यहां पे इसके बदले ये आ गया, एंड के बदले अपोजिट यही है। इन दोनों में छोटा कौन सा है, इन दोनों में छोटा ये है एंड, डॉलर, सॉरी डॉलर है ना, है ना, है ना, स्टार, स्टार और एंड था ना, स्टार का अपोजिट ये है और एंड तो खुद यही है, मतलब ये तो स्टार, ओ सॉरी यार, स्टार का अपोजिट ये है ले लिया, एंड का खुद ही अपोजिट ले लिया, इन दोनों में कंपेयर करो तो डॉलर स्मॉल है, तो देखो उस आंसर ऑप्शन में डॉलर है क्या, तब सही है, हाँ डॉलर है, सही है। अब यहां से यहां एल से क्यों जाना है, बीच में एट the rate of है, ठीक है, बीच में एल एट the rate of को फिलहाल छोड़ दो, एल से क्यों जाना है, एल है यहां पे, क्यों है यहां पे, वापस आना पड़ेगा, तो अपोजिट सिंबल एंड नहीं लेना, एंड का अपोजिट, हैश नहीं लेना, हैश का अपोजिट, फिर दोनों देखना है छोटो, छोटा कौन है, एंड का अपोजिट एंड ही है, हैश का अपोजिट एट the rate of है, दोनों में छोटा कौन है, एट the rate of तो छोटा है ना, एट the rate of, तो एट the rate of अगर है तो सही है वो, हाँ ये हम देख रहे थे ना, इसका एट the rate of है तो सही है। B at the rate of N, B है एन है, अब मजा है, अब अपोजिट नहीं लेना है ना, और बड़ा है, जितना ज्यादा बड़ा है उतना दूर से आपको लगेगा गलत है, क्योंकि अपोजिट सिंबल्स आ जाएंगे यार, जितना बड़ा बन जाता है ना उतना आसान बन जाता है।
बी से एन, ओके बी से एन। देखो जितना बड़ा बनेगा ना वैसे डिकोडिंग में उतना टाइम लगता है, और इधर उतना छोटा कम टाइम लगता है, इतना कम टाइम लगता है। बी है यहाँ पे, एन है यहाँ पे, जाओ बी से एन। अब स्ट्रेट जा रहे हो तो स्ट्रेट सिंबल ही, डायरेक्ट सिंबल ही, सेम सिंबल ही लेना पड़ेगा, अपोजिट नहीं जा रहे हो आप। आप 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 बी से एन जा रहे हो, बी से एन जा रहे हो, तो आपको सेम सिंबल लेना पड़ेगा, सारे सिंबल्स लेने पड़ेंगे इस टाइम। क्यों? क्योंकि बी से एन, बी और एन के दरमियान सारे सिंबल्स आ रहे हैं ना। ओके लेते हैं लेते हैं लेते हैं यार, पेज ऊपर नीचे। At the rate of hash B and B star B. चलो भाई अपोजिट नहीं लेना क्योंकि बी से एन ही जाना है। At the rate of star B, at the rate of star B, at the rate of B star B dollar B लेना है ना। क्या क्या था यार, क्या क्या था खुद ही देखो। At the rate star star hash and star hash, इतना तो ठीक है, एंड एट द रेट आया ना एक इधर एक इधर, तो गलत। अगर ये नहीं आता तो ये तीन आप कंपेयर करके छोटा देख लेते हैं और फिर देखते हैं आंसर में क्या है। अभी कितना आसान है, क्यू से एन जाना है, क्यू से एन जाना है, तीन सिंबल्स बीच में है और सेम सिंबल्स लेना है, हैश हैश ही लेना है, अपोजिट नहीं लेना क्योंकि आप ऐसे जा रहे हो, क्यू से ही एन, क्यू से ही एन जा रहे हो, तो ले लो ले लो ले लो, hash and star, star hash and, हो तीनों में कंपेयर होगा। बता छोटा कौन है, छोटा कौन है, याद है ना, वन टू थ्री, छोटा ये है हैश। देखो जो आप देख रहे हो वो उसमें बीच में हैश है क्या, हाँ तो ये सही है। कितना आसान है, बहुत आसान है। दिखाऊंगा। पी से एम जाना है, पी से एम जाना है तो इनका अपोजिट सिंबल ले लो, अपोजिट सिंबल ले लो। अगर अपोजिट ऊपर नीचे आ रहा है तो गलत हो, हो गया, शायद उस आ रहा है, ठीक है। पी से एन जाना है, पी से एन जाना है, अपोजिट सिंबल ले लो। ये डॉलर है, एट the rate of है, डॉलर एट the rate of क्या अपोजिट, डॉलर और एट द रेट ऑफ का अपोजिट ये दो आते हैं, ये और ये, इन दोनों में छोटा कौन है, हैश वाला। देखो हैश है क्या, हैश है क्या, हैश है क्या, हैश है क्या, हाँ हैश है। बहुत आसान है ये, बहुत आसान है ये, आप ये कर सकते हो। ये दो आपको होमवर्क है, आप थोड़ा सा इसको जूम करो, होमवर्क है, नीचे आंसर दे दो मुझे, ओके। अब लास्ट में इतना ही है कि यहां पे आर और ओ, आर और ओ में सेम सेम एलिमेंट्स है, सेम सेम एलिमेंट्स है और रॉन्ग भी है और सेंटर का साइन आता है, सेंटर का साइन आता है तो इधर और आएगा। देखो भाई आर से ओ, आर और ओ, आर और ओ सेम एलिमेंट्स है इन दोनों कंक्लूजन्स का, सेम एलिमेंट्स के साथ साथ अगर दोनों गलत है और सेंटर वाला ऑप्शन भी आता है तो इधर और है। देखते हैं, आर से और जाना है, आर से, सॉरी आर से ओ जाना है वापस, तो अपोजिट सिंबल ये है डॉलर एंड का अपोजिट, डॉलर का ये है और एंड का अपोजिट खुद एंड ही है। इन दोनों में छोटा कौन है, हैश है, तो देखो हैश है क्या, तो ये गलत हुआ, हैश नहीं है ना, ओके ये गलत हुआ, तो गलत हुआ एक। अच्छा आर से ओ जाना है, आर से फिर से ओ जाना है, एंड और <clears throat> डॉलर, एंड और डॉलर, एंड ये है डॉलर एंड तो एंड ही है, डॉलर के बदले ये अपोजिट आएगा क्योंकि आप यहाँ से यहाँ जा रहे हो। इन दोनों में कंपेयर करो तो स्टार है, स्टार है क्या? नहीं, यहाँ पे हैश है, तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। और बीच में, बीच में आप देखो एंड है, एंड के साथ हमने कंपेयर किया, एंड के साथ कंपेयर किया ना, बीच में ये आया ना, तो याद रखना ये भी गलत, ये भी गलत, same same elements, R O R O, और बीच में एक, आ, बीच में क्या आ, कोड है वो आता है, तो इधर और आता है उस सवाल में। आप देखो, और इधर और बहुत कम सवाल होते हैं ऐसे जो कि <clears throat> coded में आते हैं। आप ये सवाल नीचे आप करो और इनके भी आंसर्स दे दो, सब कुछ आसान है। और मैंने जो आपको यहाँ पे ये सिखाना है बहुत आसान है भाई, ये तो सिखाया मैंने। मुझे बता डेफिनेटली फॉल्स कौन सा है? ए सी, ये तो फॉल्स है, लेकिन यहाँ पे ना ही रास्ता यहाँ से, यहाँ ही रास्ता यहाँ से, तो ये फॉल्स ही है, डेफिनेटली फॉल्स नहीं है, ये डेफिनेटली फॉल्स है, ठीक है। अब ये मुझे बताइए, ये मुझे बताइए इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है? जेड तो है ही नहीं, ये मिसिंग एलिमेंट जो मैंने आपको सिखाया वो वाला है। इसका आंसर है इधर और। क्यों? क्योंकि सी से ना आप यहाँ से जा रहे हो ना यहाँ जा रहे हो, है ना, ना कोई आ सकता है सी, सी की तरफ, है ना। तो same same elements, same same elements, और रास्ता भी बंद है और तीनों साइंस हैं, और इधर और इसका आंसर है। यहाँ पे ये सी और ए, सी और ए, इसका भी इधर और आंसर इसलिए क्योंकि B equal to A, B equal to A, same elements लगता नहीं लेकिन सेम एलिमेंट्स है। देखो क्यों? क्योंकि बी ए के बराबर है और सी ई के बराबर है, ठीक है, ओके ओके। अब यहाँ पे ये भी, <clears throat> यहाँ पे ये भी बहुत आसान है, इसका भी इधर और आंसर है। क्यों? क्योंकि जहाँ पे ये नॉट इक्वल टू साइन वाला है उसका मतलब क्या है, ए ग्रेटर देन और ए स्मॉलर देन बी, ठीक है। अब ये तो मैंने आपको समझाया। लास्ट में और एक कंफ्यूजन शायद कहीं पे था, हम्म, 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 कहीं पे था नॉट इक्वल टू केस में, कहीं पे कंफ्यूजन था बच्चों को, कहाँ था, कहाँ था, कहाँ था, कहाँ था, हाँ हाँ यहाँ था शायद, यहाँ था शायद, हाँ यहाँ था शायद। जब आप ये देखोगे डेफिनेटली फॉल्स वाला केस, तो अगर इक्वल टू है तो याद रखना ये तो डेफिनेटली फॉल्स आएगा, लेकिन अगर यहाँ पे ऐसा होता तब ये डेफिनेटली फॉल्स नहीं आता। क्यों? क्योंकि ए ग्रेटर देन सी और ए इक्वल टू सी, आप डेफिनेट नहीं हो ए इक्वल टू सी में, तो ये आपको फॉल्स आता, डेफिनेटली फॉल्स नहीं आता। ऐसे तो ये भी डेफिनेटली फॉल्स ही है क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू साइन नहीं है। ओके चलो बस हो गया, इनइक्वालिटी खत्म। इतने मुश्किल भी नहीं आएंगे जितना मैंने आपको समझाया, हर एक कंसेप्ट समझाया बहुत कम टाइम में। Okay dear students, bye.